Due to some technical fault जो है वो लाइव में कुछ प्रॉब्लम आ रही थी तो हम दोबारा से जो है वो पूरी अपडेट स्टार्ट करते हैं, जो कि ट्वेल्थ स्टूडेंट्स के लिए है, यानी कि सीबीएसई स्टूडेंट्स के लिए है। बात करूँगी इस समय कि कोविड नाइन्टीन पैंडमिक चल रहा है और कोविड नाइन्टीन पैंडमिक जो है अब उसकी थर्ड वेव आने के भी जो है वो अनुमान लगाए जा रहे हैं। तो आप लोग जानते ही हैं कि सबसे ज़्यादा स्टूडेंट्स की पढ़ाई जो है वो इफ़ेक्ट हुई है कोविड नाइन्टीन के चलते। 2021 यानी कि इस साल जो है सीबीएसई टेंथ और ट्वेल्थ के एग्ज़ाम्स नहीं कंडक्ट कर पाया है, जो कि सबसे ज़्यादा क्रूशियल ईयर भी जो है बच्चों का माना जाता है। लेकिन सीबीएसई इस समय मजबूर था और स्टूडेंट्स के एग्ज़ाम्स जो है वो नहीं हुए। कुछ इंटरनल असेसमेंट के बेसिस पर उनको नंबर दिए जाएँगे, कुछ उनकी पुरानी यानी कि टेंथ और इलेवेंथ की परफॉर्मेंस पर जो है रेशियो वाइज उनको नंबर अलॉट किए जाएँगे। लेकिन जैसे आपने कैप्शन पढ़ा है कि इस बार दो हिस्सों में डिवाइड कर दिए हैं एग्ज़ाम्स, यानी कि सीबीएसई के टेंथ और ट्वेल्थ स्टूडेंट्स के लिए ये अपडेट है। और मैं चाहूँगी कि आप सभी स्टूडेंट्स जो हैं वो हमारे साथ लाइव में जुड़ जाएँ और ये अपडेट जो है आपके लिए बहुत ज़्यादा काम की रहेगी, क्योंकि जो स्टूडेंट्स इस समय सीबीएसई में टेंथ और ट्वेल्थ की पढ़ाई कर रहे हैं और जिन्होंने अगले साल एग्ज़ाम्स देने हैं, तो उनके लिए ये जो है काफ़ी बड़ी अपडेट है कि आपके एग्ज़ाम्स जो हैं वो दो हिस्सों में डिवाइड होंगे। कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के चलते सीबीएसई ने जब एग्ज़ाम्स नहीं कंडक्ट किए तो स्टूडेंट्स में भी कहीं कहीं निराशा देखी गई और कहीं सीबीएसई टीचर्स ने भी सोचा कि जिन बच्चों ने स्टडीज़ की हुई है अगर उनकी पढ़ाई इस तरह से इफ़ेक्ट होगी तो किस प्रकार से असर जो है बाकी बच्चों पे पड़ेगा। तो इसीलिए इस बार कोविड नाइन्टीन की थर्ड वेव को मद्देनज़र रखते हुए सीबीएसई एक स्पेशल स्कीम लेकर आया है, यानी कि 2021 और 22 सेशन के लिए एक स्पेशल स्कीम जो है वो निकाली गई है, जिसमें आपके एग्ज़ाम्स जो हैं वो दो हिस्सों में होंगे, यानी कि टेंथ और ट्वेल्थ के जो एग्ज़ाम्स होंगे वो टर्म वन और टर्म टू में जो है उसे डिवाइड कर दिया गया है, यानी कि फिफ्टी परसेंट सिलेबस जो है आपका टर्म फ़र्स्ट में उसके एग्ज़ाम्स होंगे और बाकी के लेफ्ट फिफ्टी परसेंट जो है उसके एग्ज़ाम्स आपके जो हैं वो टर्म सेकंड में होंगे, यानी कि टर्म एंड एग्ज़ाम्स भी हम इसको बोल सकते हैं। और ये टर्म फ़र्स्ट का क्या पैटर्न रहेगा, टर्म सेकंड का क्या पैटर्न रहेगा, क्या सिलेबस रहेगा, फिलहाल सीबीएसई की ओर से ये बताया गया है ऑर्डर में कि अभी सिलेबस जो है वो जुलाई की एंडिंग तक स्टूडेंट्स को पहुंचा दिया जाएगा, लेकिन टर्म फ़र्स्ट और सेकंड का एग्ज़ाम पैटर्न क्या रहेगा तो ये जानना आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। और जो टर्म फ़र्स्ट के एग्ज़ाम्स रहेंगे फिफ्टी परसेंट सिलेबस के साथ, वो आपके नवंबर दिसंबर के बीच में जो है एग्ज़ाम्स लिए जाएँगे। मोस्ट प्रोबेबली जो है आपके दिसंबर 2021 में, यानी कि इसी साल दिसंबर में आपके टर्म फ़र्स्ट के 50 परसेंट सिलेबस के साथ एग्ज़ाम्स जो हैं वो हो जाएँगे। और जो बाकी के 50 परसेंट सिलेबस आपका रह जाएगा तो वो मार्च या अप्रैल के बीच बीच में 2022 में, यानी कि अगले साल एग्ज़ाम्स लिए जाएँगे। ऐसे पूरे साल की मेहनत जो है वो हमें एंड में एक ही बार पेपर देकर जो है एग्ज़ाम देकर करनी पड़ती थी और उसी का जो है रिज़ल्ट आता था। लेकिन इस बार दो हिस्सों में एग्ज़ाम्स देकर आपका रिज़ल्ट जो है वो कॉन्क्लूड किया जाएगा।
और इसी बेसिस पर जो है आपके मार्किंग की जाएगी, क्योंकि इस साल जब एग्ज़ाम्स नहीं हुए हैं तो उसके लिए जो है सीबीएसई ने सोचा और अगर कहा जा रहा है कि थर्ड वेव आएगी, इसके लिए सीबीएसई जो है पहले से ही तैयारी कर चुका है। तो टर्म फ़र्स्ट के लिए क्या पैटर्न रहेगा, कितने समय का पेपर होगा, क्या कुछ जो है आपको वहाँ सिलेबस आएगा, ये भी मैं आपको बताऊँगी और टर्म सेकेंड में क्या कुछ रहेगा ये भी मैं आपको जो है वो बता दूँ। और ये मैं आपको बता दूँ कि सीबीएसई की ऑफिशियल साइट पर यह ऑर्डर जो है वो आ गया है और सर्कुलर एक पीडीएफ बनाकर जो है वो भी काफ़ी ज़्यादा शेयर किया जा रहा है। तो फ़िलहाल अगर बात करें टर्म फ़र्स्ट एग्ज़ाम्स की, तो टर्म फ़र्स्ट के एग्ज़ाम्स में जो आपका ड्यूरेशन होगा यानी कि जो समय होगा वो 90 मिनट का होगा। 90 मिनट का एग्ज़ाम्स जो आपका टर्म फ़र्स्ट का होगा जो दिसंबर में होने वाला है विथ 50 परसेंट सिलेबस। तो इसमें आपको एमसीक्यूज़ पूछे जाएँगे, केस आधारित एमसीक्यूज़ पूछे जाएँगे, रीजनिंग टाइप एमसीक्यूज़ भी पूछे जाएँगे और इस पेपर की ड्यूरेशन जो है वो 90 मिनट रहेगी। इसमें टर्म फ़र्स्ट के सिलेबस जो आपको दिया जाएगा सीबीएसई की ओर से जुलाई एंडिंग में, उसी सिलेबस में से जो है आपको एमसीक्यूज़, रीजनिंग टाइप क्वेश्चन जो है ऑब्जेक्टिव पूछे जाएँगे और 90 मिनट का समय जो है वो होगा 50 परसेंट सिलेबस के लिए। रही बात क्वेश्चन पेपर की, तो ये सीबीएसई की ओर से क्वेश्चन पेपर जो है वो भेजा जाएगा, लेकिन एग्ज़ाम जो है वो आपके ही स्कूल फ़िलहाल जहाँ आप पढ़ रहे हैं, जो सीबीएसई स्कूल आपका है, तो आपको वहीं पर एग्ज़ाम्स देने हैं, लेकिन क्वेश्चन पेपर जो है वो सीबीएसई की ओर से आएँगे और आपको अपने स्कूल में ही जो है वो एग्ज़ाम्स देने हैं। लेकिन इतना, इतनी बात ज़रूर रहेगी कि आपकी निगरानी के लिए, आपको ऑब्जर्व करने के लिए जो है सीबीएसई द्वारा एक्सटर्नल सेंटर सुप्रिटेंडेंट्स भी भेजे जाएँगे और ऑब्जर्वर्स जो हैं वो भी नियुक्त किए जाएँगे, ताकि आपकी जो ऑब्जर्व है आपको किया जाए, आप किस प्रकार से पेपर देते हैं और आपकी कितनी तैयारी है उनकी ओर से जो है वो ये ऑब्जर्व किया जाएगा। तो स्टूडेंट्स को ओ एम आर शीट पर ही आंसर देने होंगे, इन्हें स्कैन करके सीबीएसई के पोर्टल पर भेज दिया जाएगा या फिर इसका मूल्यांकन करने के मार्क्स यानी कि आपके मार्किंग करके स्कूल के टीचर्स ही जो हैं वो सीबीएसई की ऑफिशियल वेबसाइट पर पोस्ट कर देगी, जिसमें वहाँ पर जो है उसे रीचेक भी किया जा सकता है। इस पर अंतिम निर्णय जो है वो सीबीएसई का यानी कि बोर्ड द्वारा स्कूल्स को सूचित कर दिया जाएगा। तो ये रही टर्म फ़र्स्ट की बात, यानी कि 90 मिनट का पेपर होगा, 50 परसेंट सिलेबस आएगा और आपको एमसीक्यूज, रीजनिंग टाइप या ऑब्जेक्टिव्स जो हैं वो आएँगे। और टर्म सेकंड की बात करें कि टर्म सेकंड के एग्ज़ाम का पैटर्न जो है वो किस प्रकार रहेगा, तो टर्म सेकंड का यानी कि ईयर एंड एग्ज़ाम्स का आयोजन जो है वो सीबीएसई द्वारा ही किया जाएगा। 50 परसेंट सिलेबस से ही सवाल जो हैं वो आपको पूछे जाएँगे और ये परीक्षा मार्च अप्रैल यानी कि मार्च या अप्रैल के बीच में 2022 में कंडक्ट की जाएगी।
और ये पेपर की ड्यूरेशन जो है वो दो घंटे की बताई गई है, जिसमें आपको अलग अलग तरह के क्वेश्चंस जो हैं वो पूछे जाएँगे, जिनमें लॉन्ग आंसर्स भी रहेंगे, वेरी शॉर्ट भी रहेंगे, शॉर्ट भी रहेंगे, ऑब्जेक्टिव्स भी रहेंगे, जिस प्रकार से एक नॉर्मल पेपर होता है, जैसे आज तक एक यूजुअल पैटर्न बनता आ रहा है तो उस समय से होगा। लेकिन अगर कोरोना के कारण यानी कि कोविड के कारण कुछ ऐसी सिचुएशंस हुई कि बच्चों को जो है वो फिजिकल अपेयरेंस नहीं देनी है वहाँ पर, या एग्ज़ाम्स जो है वो ऑनलाइन मोड से होंगे, तो उसके लिए पेपर का समय जो है वो भी कम कर दिया जाएगा और सिलेबस जो है वो भी कम कर दिया जाएगा। यानी कि टर्म सेकंड के टर्म एंड के एग्जाम्स भी जो है वो 90 मिनट का कर दिया जाएगा और उसमें सिलेबस जो है वो भी 50 परसेंट के ऑब्जेक्टिव टाइप ही बताए जाएँगे। तो ये आपका टर्म फर्स्ट का और टर्म सेकंड का जो है वो सिलेबस रहा है। तो आपको मैं बता दूँ कि जो ऑफिशियल साइट पर सीबीएसई की, वहाँ पर सिलेबस प्रॉपरली जो है वो इस मंथ की एंडिंग यानी कि जुलाई एंडिंग तक जो है पूरी डिटेल में आपको C B S E dot N I C dot in पर वो मिल जाएगा। और मैं भी ये प्रयास करूँगी कि आप तक जो है वो ये अपडेट पहुँचा पाऊँ कि क्या कुछ सिलेबस जो है वो रहेगा, क्योंकि फ़िलहाल ये बड़ी अपडेट है कि कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि अगर टेंथ और ट्वेल्थ जो क्रूशियल ईयर माना जाता है उनके एग्ज़ाम्स जो हैं वो दो हिस्सों में डिवाइड किए जाएँगे। ऐसा कभी भी नहीं हुआ, लेकिन ये पहली बार हो रहा है और कोविड नाइन्टीन को मद्देनज़र रखते हो रहा है। और इस पे इंटरनल असेसमेंट्स पर जो है उसके पैटर्न पर भी काफ़ी ज़्यादा ध्यान दिया जाएगा। आपको स्कूल की ओर से जो भी असेसमेंट बनाने के लिए या जो भी असाइनमेंट बनाने के लिए आपको कहा जाता है वो आप लोग जो हैं वो ज़रूर बनाएँ। और ये असेसमेंट जो है सिर्फ टेंथ ट्वेल्थ के लिए, नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ के लिए रहेगा, यानी कि क्लास नाइन्थ के लिए और टेंथ के लिए तीन पीरियोडिक टेस्ट रहेंगे, स्टूडेंट्स एनरिचमेंट्स रहेंगी, पोर्टफोलियोज और प्रैक्टिकल वर्क रहेगा, स्पीकिंग लिसनिंग एक्टिविटीज़ रहेंगी और कुछ प्रोजेक्ट्स जो स्कूल वाले देते हैं वो भी रहेंगे। और अगर क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ की बात करूँ तो हर टॉपिक ख़त्म होने के बाद, जैसे कि आप कोई भी सब्जेक्ट पढ़ते हैं उसका टॉपिक ख़त्म होता है, उसके बाद आपको टेस्ट या यूनिट टेस्ट जो है वो देने पड़ेंगे और साथ ही साथ आपको कुछ एक्सप्लोरेटरी एक्टिविटीज़ भी करवाई जाएँगी और प्रैक्टिकल्स और प्रोजेक्ट्स जो हैं वो भी करवाए जाएँगे। और इंटरनल असेसमेंट्स को लेकर पूरी गाइडलाइन 2021-22 सिलेबस के साथ ही जारी होंगी, यानी कि असाइनमेंट्स जो हैं किस प्रकार से बनानी है, क्या कुछ टॉपिक्स रहेंगे। जब ये फाइनल 50-50 परसेंट का जो सिलेबस है वो डिवाइड कर दिया जाएगा, जब जुलाई एंडिंग में ये ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड हो जाएगा, उसी के साथ आपको असाइनमेंट्स के जो अपडेट है वो भी दे दी जाएगी। तो ये बहुत अहम अपडेट थी टेंथ और twelfth C B S E students के लिए कि आपके एग्ज़ाम्स जो हैं वो इस बार सिर्फ एक बार नहीं बल्कि दो बार होंगे और फिफ्टी फिफ्टी परसेंट सिलेबस के साथ होंगे। और इससे काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स को भी जो है राहत मिलेगी, क्योंकि स्टूडेंट्स की ओर से लगातार यही डिमांड की जा रही थी कि हमारा सिलेबस जो है उसकी रिडक्शन की जाए, क्योंकि ऑनलाइन क्लासेस लगने की वजह से जो है हम प्रॉपरली पढ़ नहीं पा रहे हैं, हम प्रॉपरली समझ नहीं पा रहे हैं। तो उनकी बातों को ही जो है वो मद्देनज़र रखते हुए सी बी एस ई ने ये एक नई गाइडलाइन निकाली है और इसका सर्कुलर जो है वो कल ही सीबीएसई की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ गया था कि इस बार जो है दो हिस्सों में आपके एग्ज़ाम्स होंगे, जिसे टर्म वन और टर्म टू में जो है वो डिवाइड कर दिया गया है। इसीलिए ये सीबीएसई स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण जो है वो जानकारी रहेगी कि आपके एग्ज़ाम्स जो हैं वो सिर्फ एक बार नहीं बल्कि दो बार होंगे और 50 परसेंट सिलेबस के साथ होंगे। लेकिन सिलेबस क्या रहेगा वो आपको आने वाले समय पर ही पता चलेगा जब जुलाई एंडिंग में होगा। तो फिलहाल मानिक शर्मा जी पूछ रहे हैं what about JK Bose students. JK Bose students के लिए भी फ़िलहाल कोई अपडेट नहीं आई है इस रिलेटेड कि टेंथ और ट्वेल्थ के एग्ज़ाम्स किस पैटर्न पे जो है वो लिए जाएंगे। लेकिन ये सीबीएसई वालों के लिए अपडेट थी कि सीबीएसई वालों के एग्ज़ाम जो हैं दो पैटर्न पर होंगे और दो पैटर्न टर्म फर्स्ट और टर्म सेकंड का क्या कुछ रहेगा वो भी मैंने आपको बताया है। और जब ऑफिशियली इसका सिलेबस आ जाएगा फिफ्टी परसेंट का, वो भी मैं आप स्टूडेंट्स तक जो है पहुंचाने का ज़रूर प्रयास करूंगी। तो फिलहाल स्टूडेंट्स के लिए ये अहम जानकारी थी क्या कुछ पैटर्न रहेगा टर्म फर्स्ट और टर्म सेकंड के लिए। आप लोग इस वीडियो को देखकर ज़रूर जानें और इंतज़ार करें कब सीबीएसई जो है वो ऑफिशियली सिलेबस जो है वो रिलीज़ करेगा। बाकी की ऐसी तमाम अपडेट्स के लिए आप जुड़ रहे हैं बाहू एक्सप्रेस के साथ।